एक ऐसा एक्जाम जो आपकी नीड्स और ड्रीम्स दोनों को पूरा कर सकता है अगर कोई एक्जाम है जिसमें सबसे पहले प्रमोशन्स होती है तो वो है अपर जूनिर ओफिस एसिस्टेंट का एक्जाम फ्रेंड्स 1756 पोस्टे हैं एक सीट सिर्फ आपको हासल करनी है ये मोका छूटना नहीं चाहिए फ्रेंड्स प्रिक्षा हॉल में जाने से पहले उन सभी क्वेशन्स को पढ़ लीजिए जो आपके लिए इंपोर्टन है फ्रेंड्स टॉपिक वाईज हम डिस्कस कर रहे हैं आज का टॉपिक हमारा रहेगा MS Excel के उपर यहां से क्वेशन्स कौन कौन से हाइलाइटेड हुए है पिछले 10 मीनों की मैगजिन्स में और कौन कौन से क्वेशन्स MCQ's है आपके पिछले 3 सालों के जितने भी पेपर हुए है चाहिए मैं हमेरे पर बोड़की बात करूँ या फरिशमला बोड़की तो हम सभी questions include कर रहे है एक भी questions आपका छूटने नहीं चाहिए लेकिन दोस्तों अगर आपको professional scandal त्यारी करनी है हजारों students के साथ और अपनी त्यारी को देखना चाहते है तब यहाँ पर whatsapp कर लेना लेकिन whatsapp कर्टेस में junior office assistant free test जरूर mention करें ठीक है तो चलिए पहला questions आपकी screen के सामने है what is the intersections of a column and a row on a worksheet called जल्दी से बताना है दोस्तों जिन्होंने descriptive lectures अच्छे से देखे थे questions का मालूम होना जुरूरी है क्योंकि आपको यह सारी questions आने चाहिए ठीक है बताई जल्दी से 3 seconds सभी के पास रहते हैं the right answer is option number dn की cell I hope सबका answer सही हुआ होगा इन questions के माध्यम से आप यह देख सकते हैं कि आपको कितना topic यह clear हुआ है what type of chart is useful for comparing values over categories important questions दोस्तों जब भी हम तूलना के लिए बात करते हैं तो किस प्रिकार का chart उपयोगी है ठीक है लेकिन यहाँ पर बात की गई है comparing values over categories ठीक है बताना है आपने अगर दोस्तों आपको यह चीज़ें clear हैं कि pie chart column chart chart line chart और dot chart तब आप यह questions का अच्छे से tackle कर सकते हैं ठीक है और questions आना चाहिए important है the right answer is option number b यहनिकी column chart i hope सबका answer सही हुआ होगा free test कैसे लगाना है starting मैंने आपको बता दिया है पूरी detail next statistical calculations and preparations of tables and graph can be done using यहनिकि दोस्तों statistical calculations और graph की जो रिखांकन है यहनिकी की त्यारी का उप्योग करके यह जा सकता है तो बताना है आपने जल्दी से options सबके साबने है the right answer is option number b यहनिकी excel दोस्तों full test series अगर आप junior office assistant के लिए join करना चाते है professionals के अंडर ऐसी test series जो ओल्रेड़ी junior office assistant की post पर है government post पर है उनके द्वारा बनाएगी specials test series है तो आप यह जरूर जोइन करिए superior crash course में आप पर यह सब कुछ include है price बगारा fees बगारा आप वर्टसप करके पूछ सकते हैं next is what type of chart will use what type of chart will you use to compare performance of two employees in the year 2016 बर्ष 2016 में दो कर्मचारियों के परदर्शन की दोलना करने के लिए आप किस प्रकार के chart का उप्योग करेंगे दोस्तों important questions है यह question छूटना नहीं चाहिए किसी के भी ठीक है नवंबर की magazines में questions highlight हुआ है यहनकी top 10 magazines में questions देखने को मिला है तो इस तरह के questions आपकी exam में देखने को मिल सकता है the right answer is option number B यानिकी logical ठीक है इन questions के माध्यम से थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि कैसी आपकी त्यारी है next is what type of chart is useful for showing trends और changes over time बताना है आपने समय के साथ रुजान या परिवरतन दिखाने के लिए किस प्रकार का chart अपयोगी है जल्दी से यह questions आना चाहिए सभी को दोस्तों for more questions के लिए आप WhatsApp कर सकते हैं the right answer is option number CN की line chart like जिरूर करिए क्योंकि ऐसे questions verify करके आपके लिए लेकर आना बहुत मेनत का काम रहता है तो like करके अपना feedback जिरूर दे the dash features of MS Excel quickly completes a series of data MS Excel की dash सुभिदा जल्दी से data की एक शरिंखला को पूरा करती है important questions है आना चाहिए सभी को जब दोस्तों मैं यह बात कह रहा हूँ कि आना की questions तो important हो जाता है वो questions की values को समझे यहां पर the right answer is option number BN की autofill चलिए next यहां पर देखते हैं what type of chart is useful for comparing parts of a whole दोस्तों यहां पर मैं अगर इस questions की बात करूँ तो यह questions पिछले central level की exam की अगर मैं बात करूँ यहां पर तो किसी ने किसी state में questions जरूर include हुआ है ठीक है चाहे मैं डेली exam की बात करूँ या फिर हर्याना के exam की बात करूँ या फिर पंजाब की level की exam की बात करूँ दोस्तों मैं यहां पर इन states का नाम क्यों ले रहा हूँ क्योंकि आपने बहुत बार देखा होगा कि हमेर पर बोड और essay questions को modified करके और analyze करके आपके exam में पूछ रहा है आप इन चीज़ों को skip नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यहां से आप देख लिजी कि आपका topic पका हुआ है या नहीं बताइए इसका sciences the right answer is option number an की pie chart यानि कि दोस्तों जिनको अभी तक ये clear नहीं है pie chart, column chart, line chart, dot graph ये चीज़े किया है तो दोस्तों आपको समझने पड़ेंगी और समझने के लिए आप descriptive में link दिया गया है उसके through आप previous lectures में जाएए आपको सब कुछ मिल जाएगा, what do you use to create a chart, chart बनाने के लिए आप क्या हो करते हैं, बताइए इसका सही answers क्या होगा, सब को आना चाहिए questions और जिसके questions सह ही होरे हैं दोस्तों बहुत जिरूर लाइक करें अपने लिए, ठीक है, the right answer is option number DNA की चार्ट भी जाट, ठीक है, चली next यहां पर देखते हैं, how will you use graphically represent expenditure in different departments, बताइए इसका सही answers क्या होगा, important questions है, इन questions के माधिम से topics को देखिए और free test की detail में आपको starting में बता दी है, the right answer is option number C&E की pipe chart, ठीक है, दोस्तों, superior crash course जरूर जोनी करिए, क्योंकि उससे आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है, इस exam को tackle करने के लिए, क्योंकि professionals आपको ये चीज़े provide करेंगे, और ऐसे professionals experts हैं, जो already government posted पर हैं, तो उसका सभी कसमें अनुभब आपके लिए काम आएग बताइए, what type of chart is good for single series of data, data की एक शिंखला के लिए किस chart का, किस प्रकार का chart अच्छा है, important, बताइए, the right answer is क्या होगा, the right answer is option number DN की bar chart, जिनको थोड़ा सा speed लग रहा है, वो वीडियो pause करके अपना answer सोच सकते हैं, ठीक है, चलिए, next यहाँ पर देखते हैं, the basic unit of a worksheet into which you entered data in Excel is called, बताइए, किसी worksheet की मुली एक आई, जिसमें आप Excel में data दर्ज करते हैं, वर्क हिलाती है, बताइए, यह तो सभी को clear होना चाहिए, the right answer is, option number AN की cell, अगर यह questions किसी का गलत हुआ है, तो सच मानिये, book खोलिए, या फिर online sources read करिए, क्योंकि आपका हरे concept, आपका हरे questions important है, 1756 अपन पोस्टे हैं, एक पोस्ट हासिल करनी है, 85 से 115 के बीच, यह cut off रहने वाली है, तो मेहनत करते हैं रही दोस्तों, यह मोका बार बार नहीं मिलेगा, how many sheets are there by default when we create our new Excel file, बताइए, इसका science is क्या होगा, सबको questions आना चाहिए, the right answer is option number BNK 3, ठीक है, चलिए, next यहाँ पर द रहते हैं, it is a collection of data that is stored automatically, is a series of recorded in a table, very very important questions, दोस्तों, एक data का संग्रे है, जिसे electronic, electronic रूप से एक तालिका में record की, एक शरिंखा के रूप में संग्रहित किया जाता है, important questions, questions की value को समझें, यहाँ पर, the right answer is option number CN की database, दोस्तों, सभी questions important से, सभी questions की, साथ-साथ ही questions, highlighted और top 10 magazines के पिक अप किये हुए questions थे, अगर अभी भी आपको पता नहीं लग रहा है, दोस्तों की किस तरह से यह questions टैकल करने हैं, और क्या के questions expected हैं, वाटस अप करने हैं, क्योंकि आपके लिए हरे questions important role play करेगा, सरकारी नोकरी के लिए, तो मुखा छूटना नहीं चाहिए, like share, subscribe जरू लिंक मिल जाएगा, तो जुड़े रहिए, तो फिला दोस्तों सिक्सा जय हिंद, जय हिमाचल,